नमस्कार। Lifestyle disease prevention YouTube channel की तरफ से मैं Dr Urman Dhruv आप सब लोगों का एक बार फिर से अभिवादन करते हुए, जैसे हमने पिछली दफ़ा बताया था, आज हम बातें करेंगे क्या होता है अगर आपका कोविड टेस्ट पॉजिटिव आता है। बहुत डरावनी बात है, पर ये बातें कई लोगों के साथ इन दिनों में हो रही है और अगले दो या तीन हफ्ते तक होती रहेगी। तो चलो समझते हैं, आज याद करेंगे छह सी को। अलग-अलग छह पॉइंट्स को हमें याद करना है जब भी किसी का कोविड नाइन्टीन report positive आता है। कौन से है वो छह सी? सबसे पहली बात है calm down and close down. Relax रहिए। ये सभी के साथ हो सकता है। जैसे मैंने बताया, लाखों लोग ऐसे हैं जो पहले और दूसरे वेव के बाद तीसरे वेव में से भी बाहर आ रहे हैं। इस बार की जो लड़ाई है वो थोड़ी आसान है, हमारे पास ज़्यादा हथियार है और हम सज्ज है, तैयार है। तो और लोगों की तरह अगर आपका report Positive आया है तो आप भी इस युद्ध से सफलतापूर्वक बाहर आ पाएंगे, आप अकेले नहीं हैं। लेकिन हाँ, you have to close down, calm down and close down. आपको इमीडिएटली अलग रूम में रहना शुरू करना है। जैसे ही सिम्टम्स चालू होते हैं आपको अलग हो जाना है, जब तक कि निदान कंफर्म नहीं होता है या फिर निदान कैंसिल नहीं होता है, तब तक अलग रूम में रहना है। दूसरा सी, दूसरा सी है क्लासिफाई कोमॉर्बिडिटी, यानी कि आपको आपके अपने आप को दो भागों में डिवाइड करना है। आपको अब सोचना है क्या आपको कोई रोग है या नहीं है। कौन से रोगों की बात सोचनी है? एज मोर देन सिक्सटी, क्या आपकी उम्र साठ से ज्यादा है, आप ओबीज है, उम्र या ऊंचाई के मुताबिक वजन ज्यादा है, डायबिटीज है, एचआईवी या एड्स है, आपका फेफड़ों का कामकाज थोड़ा कम है जिसे हम, अ, आईएलडी यानी कि इंटरस्टिशियल लंग डिजीज या क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज बोलते हैं, किडनी का या लीवर का कोई क्रोनिक रोग है, ट्रांसप्लांट किया गया है या कोई अन्य ऐसी चीजें हैं जिससे आपकी रोग प्रतिकारक शक्ति कम है, या फिर आप स्टीरॉइड्स पर है, एंड सबसे इंपॉर्टेंट, क्या आपने वैक्सीन नहीं ली है। अगर इसमें से कोई भी चीज है तो आप कोमॉर्बिड है, कोई चीज नहीं है तो आप कोमॉर्बिड नहीं है। एक बार ये नक्की कीजिए कि आप कोमॉर्बिड है कि नहीं। इसके बाद तीसरा सी आता है कॉन्टेक्ट एंड कंसल्ट।
आपके पास कोमॉर्बिडिटी नहीं है या फिर कोमॉर्बिडिटी है। अगर कोमॉर्बिडिटी नहीं है तो you can contact a local health care worker. आप म्यूनसिपालिटी, पंचायत या आपके कॉरपोरेशन के किसी भी हेल्थ केयर वर्कर का कांटेक्ट कर सकते हैं या आपके फैमिली डॉक्टर का कांटेक्ट कर सकते हैं और उनके कांटेक्ट में रह के अगले पाँच दिन आराम से गुजार सकते हैं। लेकिन अगर आपको कोई कोमॉर्बिडिटी है तो जो डॉक्टर आपको आपकी कोमॉर्बिडिटी, आपके रोगों के लिए ट्रीट कर रहे हैं, उनका कांटेक्ट कीजिए और आज के video के बदले कल का जो video आने वाला है उसे फॉलो कीजिए। आज का video सिर्फ उन लोगों के लिए है जिनको साथ में कोई भी रोग नहीं है और ऐसे रोग, ऐसे लोग बहुत ज्यादातर संख्या में है, तो ये उनके लिए है। हाँ, अगर आपको उल्टी हो रही है, तीन दिन के बाद बुखार चालू रहता है, सांस लेने में दिक्कत होती है या सैचुरेशन कम होता है, 93 से कम होता है, कफ चालू रहता है या कोई कोमॉर्बिडिटी है, तो आपको इमीडिएटली डॉक्टर को कांटेक्ट करना है। तो बातें करते हैं उन लोगों के लिए जिनको साथ में कोई भी रोग नहीं है। क्या इन्वेस्टिगेशन करवाने हैं उनको? सिर्फ दो ही चीज, सीबीसी और सीआरपी। ये दो इन्वेस्टिगेशन की जरूरत है। अगर आपको कोई चिन्ह ही नहीं है, किसी भी तरह की तकलीफ नहीं है, तो आप कोई भी इन्वेस्टिगेशन नहीं करवाओगे तो भी चलेगा। लेकिन अगर आपको फ्लू के सिम्टम्स है या थोड़ा सा भी फीवर है तो सीबीसी और सीआरपी करवा लेना है और साथ में छह मिनट वॉक टेस्ट करना है, जिसके बारे में हम अलग video में बता रहे हैं। कोविड का पैकेज आता है, इन्वेस्टिगेशन की पूरी बैटरी आती है, पंद्रह सौ रुपए में, दो हजार रुपए में। ऐसा कोई भी इन्वेस्टिगेशन की बैटरी की जरूरत नहीं है अगर आपको कोई कोमॉर्बिडिटी नहीं है और सिम्टम्स मिनिमम है, फ्लू के सिम्टम्स। सीटी स्कैन का तो वैसे भी पहले पांच दिनों में कोई जरूरत नहीं है। अगला सी आता है calculate and create a chart. क्या कैलकुलेट करना है? हर चार या छह घंटे टेम्परेचर मेजर करना है थर्मोमीटर से। अगर आपको लगता है कि नहीं है तो भी मेजर करना है पांच दिन के लिए और लिख के रखना है। अगर ब्लड प्रेशर आप मेजर कर सकते हैं घर पे तो मेजर कीजिए, शुगर भी मेजर कर सकते हैं तो कीजिए, वो नहीं कर पाते हैं तो छह मिनट वॉक टेस्ट करके ऑक्सीजन का सेचुरेशन मेजर कीजिए। आप कितना फ्लूइड रोज ले रहे हैं उसका भी चार्ट बनाइए, जिसमें सभी तरह के फ्लूइड्स आ जाते हैं, हर तरह के लिक्विड। मिनिमम मेडिसिन, अगर आपको मिनिमम सिम्टम्स है, फ्लू के सिम्टम्स या बॉडी एक या साधारण सा बुखार और कोई कोमॉर्बिडिटी नहीं है, तो पैरासिटामोल, डीकंजेस्टेंट्स, कफ सिरप और बहुत ज्यादा जरूरत पड़ने पर एक ब्यूडेसोनाइड का इनहेलर आता है, जिसके बारे में हम अगले video में बात करेंगे। इतना काफी है।
एजिथ्रोमाइसिन वगैरह दवाइयों की कोई जरूरत नहीं है। एक और वीडियो आ रहा है जिसमें हम बताएंगे कि कौन सी दवाइयां ऐसी है जिसकी कोई जरूरत नहीं है। आखिरी सी की बात करते हैं, वो है come out as per local regulations. साधारणतः इन दिनों में ऐसा कहा जाता है कि अगर पॉजिटिव रिपोर्ट के सात दिन के अंदर आपको सिम्टम्स चले जाते हैं या मिनिमल सिम्टम्स है और आखिरी तीन दिन में आपका बुखार 99 से कम है तो सात दिन के बाद आप मास्क के साथ बाहर घूम फिर सकते हैं, प्रोवाइडेड इन सात दिनों में आपका सेचुरेशन छह मिनट चलने से कम नहीं हुआ है। तो तीन चीजें, पॉजिटिव रिपोर्ट के सात दिन, पिछले आखिरी तीन दिनों में बुखार नहीं और आपका सेचुरेशन कम नहीं हुआ है तो आप मास्क के साथ घूम फिर सकते हैं। तो ये बात हुई जिन लोगों को कोई रोग साथ में नहीं है, कोई रेड फ्लैग नहीं है, उनको कोविड के साथ कैसे डील करना। कल हम बात करेंगे कौन सी ऐसी दवाइयां हैं जो कोविड की सारवार में बिल्कुल काम नहीं लगती है, उन्हें फेंक देनी चाहिए कोविड के लिए। एक और वीडियो आएगा जिसमें हम बात करेंगे कोविड 19 की सारवार में मोलनुपिराविर नाम की नवी दवाई का और एंटीबॉडी कॉकटेल का क्या रोल है। और जैसे हमने बताया, एक और वीडियो में हम बात करेंगे छह मिनट वॉक टेस्ट क्या है। तो आज यहीं पर रुकेंगे। एक बार फिर से सबको बता दें, छह फुट की दूरी, मास्क है जरूरी, अपने आप को संभाल कर रखिए और सब्सक्राइब कीजिए lifestyle disease prevention YouTube channel. नमस्कार।